Federal Authority for Identity, Citizenship, Customs and Port Security यानी आईसीपी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एडमिनिस्ट्रेटिव फाइन्स की एक लिस्ट जारी की है, जिसमें अमीरात आईडी से संबंधित जुर्माना और साथ ही रेजिडेंसी और विदेश मामलों से संबंधित सेवाओं की जानकारी शामिल है। आईसीपी द्वारा पब्लिश्ड लिस्ट में शामिल कुछ जुर्माने इस प्रकार से होंगे। इनमें सबसे पहला होगा पहचान पत्र के रजिस्ट्रेशन एंड इंश्योरेंस में देरी करने पर। विलंब के प्रत्येक दिन के लिए 20 दिरहम फाइन देना होगा। अधिकतम 1000 दिरहम तक जुर्माना इसका बढ़ाया जा सकता है। दूसरा, पहचान पत्र की एक्सपायरी डेट से 30 दिनों के बाद रिन्यूइंग में देरी। देरी के प्रत्येक दिन के लिए 20 दिरहम से लेकर अधिकतम 1000 दिरहम तक फाइन लगाया जा सकता है। तीसरा, जब सर्विस रिसिपेंट गलत डेटा प्रदान करता है तो उस पर 3000 दिरहम का जुर्माना लगाया जा सकता है। चौथा, सिस्टम उपयोगकर्ताओं द्वारा एप्लीकेशन टाइप करने पर इनएक्यूरेसी पर 100 दिरहम का जुर्माना लगाया जा सकता है। पांचवा, प्रत्येक कर्मचारियों के काम में बाधा डालना या उनके साथ सहयोग करने में असफल होने पर 5000 दिरहम का जुर्माना लगाया जाएगा। बस वहीं किसी ऐसे प्रतिष्ठान के लिए वीजा या प्रवेश परमिट जारी करना जो कोई गतिविधि नहीं करता है, ऐसा करते पाए जाने पर 20,000 दिरहम तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। सातवां, सिस्टम का उपयोग करते पाए जाने पर 5000 दिरहम का जुर्माना भरना पड़ सकता है। दुबई स्थित एयरलाइन Flydubai ने इस वर्ष 1000 से अधिक कर्मचारियों को नियुक्त करने की योजना की घोषणा की है। Flydubai के प्रवक्ता ने बताया कि इस साल कुल 1120 नए एम्प्लॉइज वर्कफोर्स में शामिल होंगे। UAE based low cost carrier में इस वर्ष की शुरुआत से 320 कर्मचारी शामिल किए गए हैं और 2023 के अंत तक विभिन्न पदों के लिए 800 से अधिक नए कर्मचारी जोड़े जाएंगे। इसमें pilots, cabin crew, engineers and office based employees शामिल किए जाएंगे। दुबई में सुपर सेल वीकेंड शुक्रवार 26 मई से शुरू हो चुका है और जैसे जैसे वीकेंड करीब आ रहा है, मॉल्स में धीरे धीरे भीड़ उमड़ रही है। अमीरात के खुदरा विक्रेता तीन दिनों 26 से 28 मई तक 25 से 90 प्रतिशत तक की छूट दे रहे हैं, जिसमें आप fashion, gold and jewellery, cosmetics, skin care and electronics पर डील्स प्राप्त कर सकते हैं। Dubai based billionaire businessman Mukesh Micky Jagtiani का निधन हो गया। लैंडमार्क ग्रुप के एक बयान के अनुसार लैंडमार्क ग्रुप के अध्यक्ष और मालिक 70 वर्ष के थे। कंपनी ने एक ईमेल में कहा कि लैंडमार्क ग्रुप ने शुक्रवार को घोषणा की कि उसके प्रसिद्ध संस्थापक और अध्यक्ष Mukesh Micky Jagtiani निधन हो गया। जगतियानी के परिवार में उनकी पत्नी और तीन बच्चे हैं। दुबई के crown prince Sheikh Hamdan bin Mohammed ने ट्विटर पर लिखा कि 26 मई को हम लैंडमार्क ग्रुप के संस्थापक और दुबई की सफलता की कहानी के अभिन्न अंग Micky Jagtiani के निधन पर शोक व्यक्त करते हैं। पिछले तीन दशकों में यूएई की अर्थव्यवस्था और समाज में उनकी फिलांथ्रोपिक लेगेसी एंड कंट्रीब्यूशंस को हमेशा याद रखा जाएगा। हम अपनी हार्दिक संवेदना व्यक्त करते हैं। अबू धाबी के शासक के रूप में यूएई के राष्ट्रपति महामहिम शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान ने अबू धाबी में अथॉरिटी फॉर माइनर अफेयर्स की स्थापना के लिए एक कानून जारी किया है। AMAA न्यू एंटिटी को सभी SCMAF की assets, properties, rights and liabilities के ट्रांसफर के साथ social care and minors affairs foundation यानी SCMAF की जिम्मेदारी को ग्रहण करेगा। AMAA अमीरात में सभी बंदोबस्ती मामलों यानी एंडोमेंट अफेयर्स के प्रबंधन के लिए सक्षम प्राधिकारी भी होगा। यूएई मीडिया रिपोर्ट के अनुसार संयुक्त अरब अमीरात में नौकरियों के अवसर के लिए कई तरह के फेक विज्ञापन मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे स्थिति में अगर किसी नौकरी का विज्ञापन की जानकारी आपको मिलती है तो आपको उसकी सत्यता की जांच अवश्य कर लेनी चाहिए, नहीं तो आप ठगी का शिकार हो सकते हैं। ताज़ा मामलों में कई लोगों के साथ नौकरी के नाम पर ठगी की घटनाएं सामने आई हैं। अधिकारी समय-समय पर इसके बारे में वार्निंग जारी करते रहते हैं। ऐसे में आपको स्वयं सावधानी बरतनी होगी। हाल ही में वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर पर दुनिया भर के उन शहरों की लिस्ट जारी की है जहां सबसे खराब Traffic व्यवस्था है। इस लिस्ट में यूएई के शारजाह को सातवां पायदान मिला है जहां सबसे ज्यादा Traffic होती है। इस लिस्ट में Lagos, Los Angeles, San Jose, Colombo, Dhaka, Delhi, Sharjah, Kolkata, Guatemala City और मुंबई जैसे शहर शामिल हैं। कैलिफोर्निया प्रांत के सबसे बड़े शहर और अमेरिका के दूसरे सबसे बड़े शहर लॉस एंजलिस का नाम इस लिस्ट में चौंकाने वाला है। थकाऊ Traffic के मामले में यह शहर दुनिया में दूसरे नंबर पर है। इस लिस्ट में कोस्टारिका की राजधानी सैन जोस तीसरे स्थान पर है। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो चौथे पायदान पर है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका पांचवें स्थान पर है। पहले नंबर पर लागोस दुनिया का सबसे खराब Traffic वाला शहर है। 2018 की एक रिपोर्ट के अनुसार सप्ताह के 30 घंटा हर एक व्यक्ति यातायात में गुजारता है। दूसरे नंबर पर लॉस एंजलिस है, जहां पर सुबह सात बजे से दस बजे के बीच ज्यादा Traffic होता है। वहीं तीसरे नंबर पर सैन जोस है।
चौथा सबसे खराब यातायात शहर श्रीलंका का कोलंबो है। पांचवें स्थान पर बांग्लादेश का ढाका है। इसके बाद यूएई में शारजाह को सबसे खराब Traffic है। वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स की एक ट्वीट के मुताबिक सबसे खराब यातायात में भारत के तीन शहर भी शामिल हैं। दिल्ली छठवें नंबर पर, आठवें नंबर पर कोलकाता और दसवें नंबर पर मुंबई है। ग्वाटेमाला सिटी इस लिस्ट में नौवें नंबर पर है और जो स्पेन का एक फेमस शहर है। रोड एक्सीडेंट डेथ की बात करें तो सबसे ज्यादा डोमिनिकन रिपब्लिक में एक लाख में से सबसे ज्यादा मौतें हुई हैं। इस लिस्ट में भारत नब्बे नंबर पर है। पंद्रह अप्रैल से शुरू हुए सूडान के सिविल वॉर का असर बहुत जल्द सॉफ्ट ड्रिंक इंडस्ट्री समेत कई बड़ी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स पर पड़ सकता है। इसकी वजह एक खास तरह की गोंद या गम है। इसे एकेसिया गम कहा जाता है। कोक और पेप्सी जैसे सॉफ्ट ड्रिंक्स मेकर ने साफ कर दिया है कि अगर यह जंग नहीं रुकी तो तीन से छह महीने में सप्लाई बंद हो सकती है। इसके अलावा ड्रग इंडस्ट्री पर भी इसका असर पड़ सकता है। दुनिया में इस्तेमाल होने वाला कुल अरबी गोंद का छियासठ प्रतिशत सूडान में ही पैदा होता है। अरब न्यूज़ की एक रिपोर्ट के मुताबिक कोक और पेप्सी जैसे मल्टीनेशनल ब्रांड्स में सूडान और अफ्रीका के इस हिस्से में आने वाले कुछ देशों का गोंद इस्तेमाल होता है। अगर इस जंग इसी तरह से जारी रहती है तो इसका असर इन ब्रांड्स की सप्लाई पर पड़ना तय है। इस गम का इस्तेमाल सॉफ्ट ड्रिंक के फ्लेवर को बनाए रखने में होता है। इसके अलावा सॉफ्ट ड्रिंक के कलर और हर सिप के टेस्ट को बनाए रखने में भी इसका अहम रोल होता है। च्युइंगम और सॉफ्ट कैंडी में यही गोंद इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा वाटर कलर पेंट्स, टाइल्स की shining, print making, glues, cosmetics, pharmaceutical, wine, shoe polish, cream और रोजमर्रा के प्रोडक्ट्स में भी यही गम काम आता है।